स्वागत है दोस्तों हमारे यूटूब चैनल जिसका नाम है इंफो वित्रा दोस्तों आज हम भूख बढ़ाने के लिए कुछ देशी नुख्षकों के बारे में जानेंगे अमरूद के अंदर कई ऐसे पोसक तर तो पाये जाते हैं जो सिहत के लिए बेहत उपयोगी होते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं अमरूद को भुनकर खाया जाए तो सिहत को दोगुना फायदा हो सकता है ची हाँ, ऐसे में लोगों को पता होना चाहिए कि यदि अमरूत को भुनकर खाया जाए तो इससे क्या-क्या लाब हो सकते हैं आज का हमारा वीडियो इसी विशेपर है आज हम आपको अपने इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि अमरूत को भुनकर खाने से सेहत को क्या-क्या लाब हो सकते हैं भुने हुए अमरूत के अंदर पोटेसियम, फाइवर, मैगनीसियम, बिटामिन C और बिटामिन B6 आद ही पाया जाते हैं जो सेहत के लिए बेहत उपयोगी होते हैं बुना हुआ अमरूत काने से क्या होता है यदि हम रोज अपनी डाइट में अमरूत को जोड़ें तो बता दें इसके अंदर फाइबर पाया जाता है जो पेट की समस्या को दूर करने में उपयोगी है पॉइंट नमबर टू यदि आप भुने हुए अमरूत को अपनी डाइट में जोड़ते हैं तो इससे ना केवल ठकान दूर हो सकती है बलकि सरीर को एनरजी भी मिलती है पॉइंट नमबर थ्री यदि आपको भुग कम लगती है ऐसे में आप भुने हुए अमरूत का सेवन कर सकती है यह लीवर की समस्या को दूर करने के साथ साथ भुग को बढ़ाने में आपको बेहत काम आ सकता है पॉइंट नमबर फाइब यदि आपको हाट से संबंदी समस्या है ऐसे में आप भुने हुए अमरूत का सेवन कर सकती है बता दें इसके अंदर पोटेसियम और मैगनीसियम पाया जाता है जो दिल की समस्या के जोखिमो को कम कर सकता है